दोस्तों सर्दियाँ आते ही एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है चेहरे पर। दोस्तों चेहरे पर दोस्तों ब्लैकपन यानी कि सनलाइट की वजह से, या फिर आप सोच सकते हो कि आप लोग काम करते हो उसकी वजह से, जैसे कि चेहरे पर कालापन हो ही जाता है दोस्तों। तो उसके लिए दोस्तों आज की जो रेमेडी है बहुत ज़्यादा परफेक्ट होने वाली है। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों ये है मेरे पास फर्स्ट नंबर एक बाउल, उसमें डालूंगा दोस्तों मैं कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी दोस्तों मैंने इस, इसमें यहाँ पे मतलब नोट लगा के रख ली थी, क्योंकि एक पाउच मेरा काफ़ी बार चल जाता है, 2 से 3 बार। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने इस नोट को खोल लिया। उसके बाद में मैं यहाँ पे कैंची से कट करके इसे अच्छे से यहाँ पे निकाल लूँगा। तो मैं थोड़ा सा ही कट करता हूँ, ऊपर से मैंने यहाँ से मतलब कट कर लिया। उसके बाद में ये मेरी फ्रेश निकली है अंदर से कॉफ़ी। और कॉफ़ी दोस्तों हमारे चेहरे के लिए एक ऐसा एक्सफोलिएटर का काम करती है जो हमारे चेहरे की डेड स्किन होती है, कालापन होता है, उससे रिमूव करके हमारी स्किन को चमकाने का काम करती है। और दोस्तों साथ ही हमें इसमें क्या चीज़ ऐड करनी है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों वो है मेरे पास एक यहाँ पे टमाटो। टमाटो आप लोग जानते हो, टमाटर। टमाटर का रस दोस्तों हमारे चेहरे की वाइटनिंग के लिए इतना फ़ायदेमंद होता है ना, बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने एक साइड से थोड़ा सा ही कट किया है, इसको हल्के से प्रेस करते हुए दबाते हुए इसका मैं जूस निकाल लूँगा। जूस हमें इतना चाहिए, एक थिक सा पेस्ट बन के तैयार हो जाए हमारा, हमारे फेस पे लगाने लायक। दोस्तों आपके आप इसे फेस पर भी लगा सकते हो, अपनी गर्दन पे, नेक पे और बॉडी पे लगा सकते हो। दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा मतलब हेल्पफुल होने वाला है। अगर आपकी जो चेहरे की स्किन है वो काली पड़ जाती है और ऑयली रहती है, उसके लिए काफ़ी अच्छा है और बहुत ही अच्छे से आपको रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों आप लोगों को जो भी रिजल्ट मिले तो मुझे कमेंट सेक्शन में मैसेज करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों ये हमारा परफेक्ट मतलब बन के तैयार है। इसे लगाना किस तरीके से, सबसे पहले अपने चेहरे को साफ पानी से वॉश कर लेना। उसके बाद में इस तरह से फिंगर टिप्स की हेल्प से मसाज करते हुए अप्लाई करना है। उसके बाद में दोस्तों आप इसे ऐसे ही छोड़ देना 10 से 5 मिनट के लिए। उसके बाद में आप लोग इसे वॉश करोगे ना तो काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। मैं यहाँ पे आपको वॉश करके दिखाऊंगा दोनों हैंड में कितना अंतर होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने इसको मलते हुए लगाया है और उसके बाद में 10 से 5 मिनट के लिए छोड़ दिया था लगा के। और उसके बाद में दोस्तों जब मैंने वॉश किया ना तो काफ़ी अच्छा मुझे इससे फ़ायदा मिला है। तो आप लोग भी देखकर चौंक जाओगे। देखिए ना गाइस कितना अच्छा फ़ायदा मिला है मुझे यहाँ पे। सो आप लोग दोनों हैंड में अंतर देख लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ आज की छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, टाटा एंड बाय बाय।